दोस्तो आज की वीडियो में दो चीजों को एस्प्लाइन करेंगे सबसे पहले ज्यादतर लोग क्यों शेर मार्केट में अपने पैसे को लॉस में ले जाते हैं क्यों वो लोग अपने पैसे को पूरी तरीके से गवा देते हैं दोस्तो इसके तीन कंडिशन्स हैं सबसे पहली जब व्यक्ति किसी नियूज या किसी व्यक्ति के कहने पर स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करता है तो वहाँ पर चांस लॉस के जादा होते हैं जब व्यक्ति किसी कंपनी के शेर में आई एकदम से तेजी को देखकर उस कंपनी के शेर में इन्वेस्ट करता है तो वहाँ पर भी लॉस के चांसे जादा रहते हैं अगर आप भी share market में successful होना चाहते हैं तो इन तीन चीजों को कभी follow ना करें दोस्तो बैंकिंग सेक्टर की जितनी भी कंपनिया हैं वो अपने loans के installment और loan पर आई हुए interest पर ज़्यादा तर depend होती है लेकिन अब कभी कभी scam होने की वजए से ये company बहुत ज़्यादा घाटे में चली जाती है तो दोस्तो आज बात करते हैं तो आई yes bank के बारे में दोस्तो जिस समय में इस वीडियो को बना रहा हूं उस समय yes bank के share की price जो है वो 13 रुपे 20 पैसे है लेकिन दोस्तो एक समय इसकी share की जो price जबू 400 रुपे के आसपास पहुँच गई थी जिसको देखकर जादतर investor उने पैसे को invest करना शुरू कर दिया था ये वाद वही हुई जो दोस्तो मैंने अपने उन तीन topics में बताई थी कि तीन तरीके से व्यक्ति का पैसा share market में हमेशा डूब जाता है अचानक से किसी भी stock में आई तेजी को देखकर जो लोग पैसे को invest करते हैं वो जादतर अपने पैसे को डूबा बैठते हैं तो चली दोस्तो अभी इसकी कुछ current fundamental को चेक कर लेते हैं Yes bank के 2004 में इसकी शुरुआ राना कपूर और अश्यक कुपूर ने की थी इन दोनों की leadership में ये bank ने काफी जादा development किया था लेकिन दोस्तो इस bank crisis के बाद इसमें काफी जादा loss देखने को मिले दोस्तो अगर हम इसकी market cap पर देखें तो इसका market cap 32,821 करोड का है और दोस्तो 2020 में तो इसके लिए बहुत जादा loss हुआ था यानि 16.43 करोड का loss हुआ और वहीं पर एक next year में दोस्तो इस company ने थोड़ा backup किया 2021 में इसका जो loss था 16.43 करोड से घटकर 3.49 रह गया दोस्तो आने वाले समय महां ये मानता हूँ कि ये bank recovery कर शकती है लेकिन अगर हम इसकी promoter की holding की तरफ नज़र डालें तो ये बहुत ही जादा बुरी है इस company पर promoters की holding है वो बिलकुल वी नहीं है दोस्तो ये बहुत ही जादा इसका negative point है लेकिन इसमें अगर हम dividend की बात करें तो वो भी इतना अच्छा ये company नहीं दे रहे है क्योंकि already ये बहुत बड़े loss में है अगर हम इसके थोड़े price earning ratio की बात करें तो वो भी थोड़े negative में है दोस्तो इस bank के कुछ positive point भी है जैसे इ उसमें से yes bank ने अपने 70% कर्ज को reduce कर दिया है तो दूस्ते कि ये positive point है और इससे हम ये भी सोच सकते हैं कि आने वाले समय में ये company recover backup अपना अच्छा कर सकती है yes bank का पुराना NPA यानी non profit asset उसमें से उन्होंने 1500 करोड रुपए की recovery की है जिसकी वज़े से इनके ने NPA यानी की non profit asset है उसमें काफी हद तक शुदार हुआ है दोस्तो अगर हम इसके कुछ quarterly profit की बात करें तो इसने अभी पिछले अपने कुछ quarters में 204 करोड रुपए का profit फि दोस्तो अगर हम share market के नजरिये से देखें तो ये stock एक penny stock है लेकिन बहीं पर दोस्तो अगर हम तुड़े एक intelligent investor की नजर से देखें तो हम ये भी देख सकते हैं क्योंकि दोस्तो ये small cap company नहीं है तो यहाँ पर risk कम है और आने वाले भविश में हमारा stock अगर हम why करते हैं तो अगर आप इन stock में invest करते हैं तो आप अपने risk पर करें मेशा investment करने से पहले अपने खुद की एक research जरूर कर लें तब ही जाकर आप किसी भी stock को why करें बहुत ही जल्दी मन लेकर आने बाला हूं दोस्ते एक और next video जिसमें हम एक नए stock के बारे में थोड़ा discussion करेंगे अगर आप ऐसी interesting वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीस आज हमारे प्लीस आप हमारे इस YouTube चलने के लिए subscribe जरूर कर लें